एक कौवा एक वन में रहा करता था, उसे कोई कश्च नहीं था और वो अपने जीवन से पूरी तरह संतुष्ट था, एक दिन उड़ते हुए वो एक सरोवर के किनारे पहुँचा, वहां उसने एक उजले सफेद हंस को तेरते हुए देखा, उसे देखकर वो सोचने लगा, य हंस कितना सवभाग्यशाली है, जो इतना सफेद और सुन्दर है, इधर मुझे देखो, मैं कितना काला और बदसूरत हूँ, ये हंस अवश्य इस दुनिया का सबसे खुश पक्षी होगा, वो हंस के पास गया और अपने मन की बात उसे बता दी, सुनकर हंस बोला, नहीं मित्र, वाक्तव में ऐसा नहीं है, पहले मैं भी सोचा करता था कि मैं इस दुनिया का सबसे सुन्दर पक्षी हूँ, इतने बहुत सुखी और खुश था, लेकिन एक दिन मैंने तोते को देखा, जिसके पात दो रंगों की अनोखी छटा है, उतके बाद से मुझे यक है कि वहीं दुनिया का सबसे सुन्दर और खुश पक्षी है, हंस की बात सुनने के बाद कौवा तोते के पास गया और उससे पूछा कि क्या वह दुनिया का सबसे खुश पक्षी है, तोते नहीं उत्तर दिया, मैं बहुत ही खुश्गवाद जीवन व्यतीत कर रहा था, ज उर्ते उर्ते वह एक चिरिया घर पहुंचा, वहां उसने देखा कि मोर एक पिंजरे में बंध है और उसे देखने के लिए बहुत सारे लोग जमा हैं, सभी मोर की बहुत सराहना कर रहे थे, सब के जाने के बाद कौवा मोर के पास गया और उससे बोला, तुम कितने सौभाग यशाली हो, जो तुम्हारी सुन्दर्ता के कारण हर रोज हजारों लोग तुम्हे देखने आते हैं, मुझे तो लोग अपने आसपास भी फटकने नहीं देते और देखते ही भगा देते हैं, तुम इस दुनिया के सबसे खुश पक्षी हो ना, कौवे की बात सुनकर मोर उ लेकिन मेरी यही सुन्दर्ता मेरी शत्रू बन गई है और मैं इस चलियाघर में बन हूँ, यहां आने के बाद इस पूरे चलियाघर का अच्छी तरह मुआयना करने के बाद मैं इस नतीजे पर पहुँचा हूँ कि कौवा ही एक ऐसा पक्षी है, जो यहां कैद नहीं है, इसलिए पिछले कुछ दिनों से मैं सोचने लगा हूँ कि काश मैं कौवा होता, तो कम से कम आजादी से बाहर घूम सकता और तब मैं इस दुनिया का सबसे सुखी और खुश पक्षी होता, Moral of the story, हम हमेशा दूसरों को देखकर ग्यर्थी स्वयम की तुलना उनसे करने लगते हैं और दू, खी हो जाते हैं, भगवान ने सबको अलग बनाया है और अलग गुन दिये हैं, हम उसका मेहत्व नहीं समझते और दू, ख के चक्र में फंस जाते हैं, इसलिए दूसरों के पास जो है, उसे देखकर जलने की बजाय हमें हमारे पास जो है, उसके साथ खुश रहना सेखना चाहिए, खुशी बाहर धूंडने से नहीं मिलती, वह तो हमारे अंदर ही छिपी हुई होती